हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में vegetable club sendwich कैसे बनाया जाता है। ये सैंडविच खाने में टेस्टी तो होता होता है, बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। इसको आप इंस्टेंट घर पे बना सकते हैं, इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको थोड़ी सब्जियां चाहिए होंगी। तीनों प्रकार की शिमला मिर्च ली है, गाजर प्याज का यूज़ करेंगे। अगर आपके पास रेड येलो शिमला मिर्च ना हो, इसको आप स्किप कर सकते हैं। जो सब्जियाँ हैं इनको आपने बारीक काटना होता है। तो शिमला मिर्च को इस तरह से आप लंबा लंबा काट लीजिए और पीली शिमला मिर्च को भी आपने इसी तरह से कट लगाने हैं। कट लगाने के बाद पीली और हरी शिमला मिर्च को इकट्ठा करके पकड़ते हैं। इनको आप इकट्ठा करके इस तरह से ना चॉप कर सकते हैं। तो सब्जियों को ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत भी नहीं है यहाँ पे। तो ये देखिए, मैंने जो शिमला मिर्च है तीनों प्रकार की काट ली है। इसके बाद जो प्याज है इसको भी आपने बारीक काटना है। तो प्याज में इस तरह से कट लगाइए, दूसरी साइड में कट लगाने हैं। प्याज को वन बाई टू करना है और वन बाई टू करके एक बराबर प्याज की कटिंग आप यहाँ पे कर सकते हैं। और जो गाजर है, गाजर को आपने पील कर लेना है। पील करने के बाद इसको ना इस तरह से देखिए, पहले स्लाइस काट लीजिए जैसे सैलड के लिए काटते हैं। उसके बाद आपने जूलियन काटना है इस तरह से। जूलियन काटने के बाद आप गाजर को इकट्ठा करके पकड़िए और गाजर को भी इसी तरह से काट लेना है। अगर आप गाजर की कटिंग नहीं करना चाहते हैं, आप इसको कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं सैंडविच के अंदर। और थोड़ी सी मैं इसमें पत्ता गोभी भी डाल रहा हूँ। अगर आप पत्ता गोभी नहीं खाते हैं स्किप कर दीजिए। पत्ता गोभी को भी देखिए इसी तरह से आपने पहले जूलियन काट लेना है। पत्ता गोभी को आपने इकट्ठा करके पकड़ना है और इस तरह से पत्ता गोभी की एक बराबर चॉपिंग आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो इसी तरह से आपने पहले सारी सब्जियाँ काट लेनी है। पाँच से सात मिनट में आप एक कटिंग कर सकते हैं। और इसके बाद इन सब्जियों को एक बॉल में डाल देते हैं। इसके बाद आपने इसमें ना नमक ऐड करना है। तो आधा चम्मच मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है और थोड़ा सा आप इसमें oregano ऐड कीजिए। थोड़े से chilli flakes डालना चाहें तीखा करने के लिए chilli flakes डाल सकते हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं, chilli flakes आप यहाँ पे स्किप कर सकते हैं। थोड़ी सी मैंने इसमें कुटी काली मिर्च ऐड की है। आप काली मिर्च की जगह सफ़ेद मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरह से सारे इंग्रेडिएंट्स को आप मिक्स कर लीजिए। नमक डालने के बाद सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट होना शुरू हो जाती हैं। और इसके बाद आपने इसमें mayonnaise ऐड करनी है। तो दो से तीन बड़े चम्मच आप इसमें mayonnaise ऐड कर दीजिए। एगलेस mayonnaise का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। और अच्छी तरह से mayonnaise के साथ में आपने सब्जियों को मिक्स कर लेना है। mayonnaise इतनी होनी चाहिए कि सब्जियाँ आपस में अच्छी तरह से बाइंड हो जाए। ज़्यादा mayonnaise का यूज़ भी नहीं करना है। अगर आप इसको थोड़ा और चटपटा बनाना चाहते हैं, थोड़ी सी टोमेटो सॉस भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए मिक्सचर हमारा तैयार हो चुका है। अब club sandwich बना रहे हैं। तो club sandwich तीन लेयर में बनाया जाता है। इसके लिए आपको खीरा, टमाटर और प्याज भी चाहिए होगा। तो जो खीरा है इसको आपने छील लेना है और इस तरह से देखिए जैसे सैलड के लिए काटते हैं ना, लंबा लंबा खीरे को काट दीजिए, स्लाइस में काट लेना है। और जो प्याज है इसको आप राउंड में काट लीजिए। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं स्किप कर सकते हैं यहाँ पे प्याज को। ये देखिए प्याज को भी मैंने गोल गोल काट लिया है। और जो टमाटर है, टमाटर को आपने पतला स्लाइस में काटना है। जितना पतला आप टमाटर को काट सकते हैं उतना पतला आप टमाटर की कटिंग कर लीजिए। अगर आप उन सब्जियों के साथ टमाटर को डालना चाहते हैं तो सीडलेस करके टमाटर का यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए इन सब्जियों को आपने एकदम पतला स्लाइस में काटना है, ज़्यादा मोटी कटिंग नहीं करनी है, ठीक है।
अब हम सैंडविच बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ब्राउन ब्रेड लिए हैं, वाइट ब्रेड में भी आप इसको बना सकते हैं। तो वाइट ब्रेड को यहाँ पे मैंने साइड कर दिया है। तीन ब्रेड के पीस लेने हैं आपने। इसके साथ में आपको बटर चाहिए होगा। बटर से सैंडविच में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बटर आपका हल्का सा ना मेल्ट होना चाहिए, बिल्कुल मेल्ट नहीं करना है। रूम टेम्परेचर में जैसे गर्मियों में हो जाता है ना बटर मेल्ट, वैसे आपने बटर को हल्का सा मेल्ट कर लेना है। और इसके बाद ब्रेड नाइफ़ लीजिए या फिर आप कोई भी नाइफ़ ले सकते हैं और हल्का हल्का सा बटर लगाना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा। ये देखिए इस तरह से। और बटर आपने ना तीनों ब्रेड के ऊपर लगाना है। ये देखिए तीनों ब्रेड के ऊपर यहाँ पे मैंने बटर लगा दिया है। अब इसके बाद आपने ना सब्जियाँ रखनी है इसके ऊपर। तो ब्रेड को इस तरह से आप पहले सेट कर लीजिए और सबसे नीचे वाली जो लेयर होगी ना, इसके ऊपर आप सैलेड पत्ता रखिए। lettuce leaf नहीं है, स्किप कर दीजिए। इसके बाद आपने इसके ऊपर यहाँ पे जो mayonnaise के साथ सब्जियाँ मिक्स करके रखी होंगी, प्याज, शिमला मिर्ची, गाजर वगैरह, वो डालनी है। स्टफिंग आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये देखिए सबसे नीचे वाली लेयर में मैंने सब्जियाँ लगा दी है। उसके ऊपर आपने चीज़ स्लाइस लगाना है। यहाँ पे मैंने प्रोसेस चीज़ का यूज़ किया है। फिर आप दूसरी ब्रेड के ऊपर भी वैसे ही lettuce leaf रख दीजिए और इसके ऊपर आपने खीरा, टमाटर और प्याज लगाना है। ये देखिए इस तरह से थोड़ा दूर दूर लगाइएगा, क्योंकि जब आप तीन vegetable sandwich के अंदर स्टफ़ करते हैं तो बहुत ही ऊपर तक उसकी लेयर चली जाती है। तो इस तरह से देखिए प्याज भी लगा दिया है। अब आपने ना ऊपर हल्की सी ब्लैक पेपर क्रश स्प्रिंकल करनी है, थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल कर दीजिए और इसके बाद आप इसके ऊपर भी चीज़ स्लाइस रख दीजिए और इनको ऊपर से आपने देखिए बंद कर देना है। तो तीन लेयर में जो club sandwich है वो बनाया जाता है। अब इसके बाद आपने ब्रेड के बाहर से ना हल्का हल्का सा बटर लगाना है। बटर से बहुत अच्छा टेस्ट तो आएगा आएगा, कलर भी अच्छा आता है। अब आपने नॉन स्टिक पैन लेना है, उसके ऊपर हल्का सा बटर लगा लीजिए या फिर आप तवा ले लीजिए, तवे के ऊपर भी आप इनको ग्रिल कर सकते हैं। ग्रिलर है तो और बढ़िया है, आप ग्रिलर के ऊपर इनको ग्रिल कर लीजिए। जो दूसरी ब्रेड है ऊपर वाली, उसके बाहर से भी हल्का सा बटर लगा दीजिए। अब आपने इसके ऊपर थोड़ा सा बेट रखना है। तो देखिए मैंने बॉल में थोड़ा सा नमक डाला है और इस बॉल को सैंडविच के ऊपर रख देते हैं। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है, कम से कम डेढ़ से दो मिनट तक एक साइड से आप सैंडविच को पकने दीजिए। जैसे एक साइड से आपका सैंडविच पक जाएगा, इसके बाद आपने इसको पलटी कर देना है। तो ओके देखिए एक साइड में अच्छा कलर आ चुका है। वैसे ही आपने दूसरी साइड से भी सैंडविच को पका लेना है। तो वैसे बॉल को ऊपर से रख दीजिए, डेढ़ से दो मिनट तक इस साइड से भी सैंडविच को पकने दीजिए। जितना आराम से पकाएंगे उतना ही अच्छा सैंडविच में क्रंच आएगा। तो ये हमारा देखिए vegetable club sandwich तैयार हो चुका है। इसको बनाने का एक और तरीका है, आप ब्रेड को पहले टोस्ट कर दीजिए, उसका स्टफिंग कीजिए, उसके बाद भी आप इनको ग्रिल कर सकते हैं। तो अब कटिंग करके दिखाता हूँ कि देखिए क्या ज़बरदस्त क्रंची सा हमारा सैंडविच तैयार हो चुका है। इसके साथ में आप फ्रेंच फ्राई सर्व कर सकते हैं और इसके साथ में आप इनको ना टोमेटो सॉस के साथ सर्व कर दीजिए। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.